जय मसीह की। मैं doctor Sushruth Pradhan bible.is के इस कार्यक्रम में आप सबका स्वागत करता हूँ। हम वीडियो क्लिप्स के जरिए Luke रचित सुसमाचार को देख रहे हैं और कर्नल Navneeth Chabra जी के साथ चर्चा करके उसको गहराई से समझने की कोशिश कर रहे हैं। नवनीत जी, फिर से एक बार आपका स्वागत। मेरे भाई और बहनों, हम देख रहे हैं कि यीशु मसीह किस तरह से लोगों के प्रश्नों का उत्तर दे रहा था। उसकी बुद्धि सब लोगों की बुद्धि से एक अलग लेवल पे थी, कोई भी उन्हें पकड़ नहीं पाए। कुछ प्रश्नों का उसने उत्तर दिया, कुछ प्रश्नों का उत्तर उसने टाल दिया, कुछ प्रश्नों का उत्तर उसने और एक प्रश्न से दिया ताकि लोग खुद सोच सके। तो आज के क्लिप में देखते हैं आगे किन प्रश्नों का उत्तर यीशु देने वाला है और कैसे देने वाला है।
वे मसीह यीशु की गतिविधियों पर दृष्टि रखे हुए थे। उन्होंने मसीह यीशु के पास अपने गुप्तचर भेजे कि वे धर्म का ढोंग कर मसीह यीशु को उनकी ही किसी बात में फंसाकर उन्हें राज्यपाल को सौंप दें। गुप्तचरों ने मसीह यीशु से प्रश्न किया, गुरुवर, ये तो हम जानते हैं कि आपकी बातें तथा शिक्षाएँ सही हैं और आप किसी के प्रति पक्षपाती भी नहीं हैं। आप पूरी सच्चाई में परमेश्वर के विषय में शिक्षा दिया करते हैं। इसलिए ये बताइए कि कैसर को कर देना विधान सम्मत है या नहीं? मसीह यीशु ने उनकी चतुराई भांपते हुए उनसे कहा, मुझे एक दीनार दिखाओ, इस पर आकृति तथा मुद्रण किसका है? उन्होंने उत्तर दिया, कैसर का। मसीह यीशु ने उनसे कहा, तो जो कैसर का है वो कैसर को, और जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर को दो। भीड़ की उपस्थिति में वह मसीह यीशु को उनकी बातों के कारण पकड़ने में असफल रहे। मसीह यीशु के इस उत्तर से वे चकित थे और आगे कुछ भी न कह पाए।
नवनीत जी, यहाँ पे हम देखते हैं कि लोग यीशु मसीह को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे थे। यहाँ पे जो बीसवां वचन है, वे प्रभु यीशु के गतिविधियों पर दृष्टि रखे थे और यीशु के पास गुप्तचरों को भेजते थे किसी भी तरह से उसे ट्रैप किया जाए। और ये जो प्रश्न यहाँ पे उन्होंने पूछा टैक्स के बारे में, तो उससे हम क्या सीख सकते हैं?
वो प्रभु यीशु को ट्रैप या फंसाना चाहते थे।
जी।
आ, ये जैसे हमने पहले भी एपिसोड्स में देखा कि लोग जो हैं प्रभु यीशु की प्रशंसा कर रहे हैं, स्तुति कर रहे हैं, प्रभु यीशु उनकी ज़रूरतों को पूरा कर रहे हैं और अपॉइंटमेंट नहीं है, कोई इलेक्शन नहीं जीते हैं, लेकिन फिर भी सब चल रहा है और जो अपॉइंटेड लोग हैं उनकी रेटिंग डाउन होती जा रही है, ठीक है ना।
जी जी। <laughs> जी।
अब जब रेटिंग डाउन हो रही है तो उनके मन में क्या है कि एक मौका मिल जाए,
जी।
एक मौका मिल जाए जब हम लोगों को दिखा पाएं कि प्रभु यीशु में खोट है, ठीक है।
जी।
और इसीलिए वो आपस में विचार विमर्श करते थे और क्वेश्चन बनाते थे, प्रश्न बनाते थे।
जी।
अब जैसे पिछले एपिसोड में हमने देखा, उन्होंने प्रश्न बनाया किस अथॉरिटी से प्रभु यीशु ये काम कर रहे हैं, तो वहां पे उनको प्रभु यीशु ने प्रश्न का उत्तर प्रश्न से ही दिया और उनको चुप करा दिया।
कर रहे हैं, दे दिया।
अब अब उन्होंने सोचा कि अब क्या किया जाए, कैसे फंसाया जाए, तो ऐसा करते हैं, अभी इकतीस दिसंबर भी आएगा तो फाइनेंशियल ईयर जो है इनकम टैक्स रिटर्न जाने हैं, तो चलो बात करते हैं कि टैक्स के चक्कर में ही फंसाया जाए प्रभु यीशु को।
टैक्स। जी।
Now most important thing is that you know Jesus has spoken much about finances.
Correct.
परमेश्वर ने फाइनेंसेस के बारे में <clears throat> इतना कुछ बोला है, आर्थिक चीज़ों के बारे में, और इस समय पे सवाल आता है कि क्या हमें टैक्स देना चाहिए या टैक्स नहीं देना चाहिए।
देना है ये या नहीं देना चाहिए,
तो अब ये जो है, अगर प्रभु यीशु बोले कि टैक्स देना चाहिए तो प्रभु यीशु भी टैक्स कलेक्टर की तरह रेटेड हो जाएंगे कि यार देखो एक टैक्स कलेक्टर कम थे, अब ये और हैं जो कहते हैं, ये भी बोलते हैं टैक्स लेना चाहिए, तो देख लो जनता सब देख लो, ये आपको कोई किसी तरह की राहत देने नहीं आए हैं।
हो जाएगा। और एक टैक्स जी जी पहुंचा। जी।
और अगर प्रभु यीशु जवाब दें कि टैक्स नहीं देना है तो वो सरकार के खिलाफ हो गए, फिर तो वो ट्रेटर हो गए कि उन्होंने जो सरकार है उसके नियम जो हैं उसके अनुसार नहीं चल रहे हैं।
जी। जी।
तो मैं तो हैरान हूं कि जब वो विचार विमर्श करते थे फैरिसीज, सवाल तगड़े निकालते थे, मतलब ये नहीं कि ऐसे कोई ऐरा गहरा सवाल लेके आ गए, वो सोच समझने के बाद में आदमी भी नियुक्त करते होंगे कि तो आप ये सवाल पूछोगे और उस समय <laughs> पूछोगे।
जी जी सोच समझ के। जी।
लेकिन प्रभु यीशु ने उसका उत्तर क्या दिया? सिक्के को लिया और बोला इस पे किसकी तस्वीर है, इस पे अगर सीजर की तस्वीर है, जो उसका है वो उसको दो, जो मेरा है वो मुझे दो।
दे दो मैं जी
See, Jesus has again brought out very clearly संतुलन।
आमेन।
जो चीज जो है मसीह जीवन में जो आपने सरकार को देनी है, जो आपकी नहीं है, जो आपने लोगों को देनी है, जो बनता है, जो नियम है, जो लॉ है, जो कानून है, जो व्यवस्था है, उसका पालन जैसे करना है करते रहो।
जी। जी। आमेन।
लेकिन जब आप ये कार्य कर रहे हो उस सं, उसमें संतुलन जो बरकरार रखना है कि राज्य के लिए भी कुछ है।
आमेन।
क्या आप राज्य के लिए कुछ कर रहे हो?
यस।
क्या आप परमेश्वर की राज्य की स्थापना के लिए कुछ कर रहे हो?
<laughs> कुछ कर रहे हो।
तो जो आपने वहां देना है राज्य के लिए वो राज्य के लिए दो, चाहे अपना समय दो, चाहे अपने रिसोर्सेज दो, लेकिन जो आपने सरकार को देना है उसमें कोई भूल चूक नहीं होनी चाहिए।
जी। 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 और और यहाँ पे और एक बात भी है, वो यीशु कहता है कि किसकी आकृति वो मुद्रण पे है, यानी कि वो, वो, वो जो कॉइन्स थे उसके ऊपर कैसर की आकृति मुद्रित थी, लेकिन हमें परमेश्वर की आकृति मुद्रित, मुद्रित है, यानी कि हम उसके इमेज में बनाए गए हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल
और ये ज़रूरी है कि हम खुद को परमेश्वर के हवाले उसी तरह से करें जिस तरह से ये लोग कैसर को टैक्स दे रहे हैं।
बिल्कुल, आपने बहुत ही अच्छा पॉइंट लाए पास्टर, पास्टर जी के। हमारे में किस चीज़ की छवि है, वो परमेश्वर की छवि है।
जी।
We are made in the likeness और द इमेज ऑफ god.
आमीन।
तो हम जिसकी छवि में बनाए गए हैं, हम अपने आप को उस, उसको समर्पित करें, और वही जो है प्रभु यीशु उनको समझा रहे हैं।
जी। करें। आमीन। मेरे, मेरे भाइयों और बहनों, ये आप कभी मत भूलिए कि आप में परमेश्वर की छवि है। बाइबल कहता है कि you are made in the image and likeness of God. तो ये जरूरी है आप खुद को परमेश्वर को सौंपना ना चूके। और जैसे नवनीत जी ने हमें सिखाया कि संतुलित जीवन जीना बहुत जरूरी है। आपके टैक्सेस जो है, जो देने हैं वो देना जरूरी है, लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी है अपने आप को परमेश्वर के हवाले करना, क्योंकि आप परमेश्वर के ही हो, उसके छवि में उसके द्वारा बनाए गए हो। तो देखेंगे आगे हम और क्या सीखे।
तब सदूकी समुदाय के कुछ लोग जो पुनरुत्थान में विश्वास नहीं करते, मसीह यीशु के पास आए। उन्होंने उनसे प्रश्न किया, गुरुवर, हमारे लिए मोशे के निर्देश हैं, यदि किसी निसंतान पुरुष का पत्नी के रहते हुए निधन हो जाए तो उसका भाई उस स्त्री से विवाह कर अपने भाई के लिए संतान उत्पन्न करे। सात भाई थे, पहले ने विवाह किया और निसंतान ही उसकी मृत्यु हो गई। तब दूसरे ने और फिर तीसरे ने उससे विवाह किया और इस प्रकार सातों ही निसंतान चल बसे। अंततः उस स्त्री की भी मृत्यु हो गई। इसलिए मरे हुओं के जी उठने पर वो स्त्री किसकी पत्नी कहलाएगी, क्योंकि वो सातों ही की पत्नी रह चुकी थी। मसीह यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, विवाह केवल इसी लोक में होते हैं। वे जो आने वाले लोक में प्रवेश तथा मरे हुओं में से जी उठने के योग्य गिने जाते हैं, वैवाहिक अवस्था में प्रवेश नहीं करते। जी उठने पर लोग ना तो वैवाहिक अवस्था में होंगे और ना ही कभी उनकी मृत्यु होगी, क्योंकि वहां वे स्वर्गदूतों जैसे होते हैं। जी उठने के परिणाम स्वरूप वे परमेश्वर की संतान होंगे। मरे हुओं का जी उठना एक सच्चाई है। इसकी पुष्टि स्वयं मोशे ने जलती हुई झाड़ी के विवरण में की है, जहां वो प्रभु को अब्राहम का परमेश्वर, इसहाक का परमेश्वर तथा याकूब का परमेश्वर कहते हैं। इसलिए वो मरे हुओं के नहीं, जीवितों के परमेश्वर हैं, क्योंकि उनके सामने ये सभी जीवित हैं।
नवनीत जी, यहाँ पे हम सदुकी समुदाय के बारे में पढ़ते हैं, तो ये सदुकी कौन है, उनकी सोच क्या है?
सेड्यूसी जो है बाइबल में लिखा है, ये पुनरुत्थान में विश्वास नहीं रखते, रेजरेक्शन में विश्वास नहीं रखते।
जी।
अगर आप इस एपिसोड में देखें तो इसमें तीन चीज़ें हैं, तीन तीन टाइप के लोग हैं।
लोग हैं।
एक प्रभु यीशु हैं, एक सेड्यूसीज हैं और एक फैरिसीज हैं।
जी। फारसीज है।
सवाल जो है सेड्यूसीज पूछ रहे हैं प्रभु यीशु से, और फैरिसीज और सेड्यूसीज की आपस में बनती नहीं है।
<laughs> नहीं है, बिल्कुल। जी।
और फिर जो है सवाल जो चुना गया है वो बहुत ही ट्रिकी सवाल है।
जी।
अगेन काफ़ी आपस में बातचीत की है कि क्या पूछें कि हम मतलब फंस जाए प्रभु यीशु के, उसके बाद जवाब ना हो, तो ये करके उन्होंने ये सवाल प्रभु यीशु से पूछा।
पूछा। और यहाँ पे यीशु मसीह ने उसके उनके जो सवाल का जवाब जो रिजरेक्शन के बारे में था, उसका जवाब उसने मोशे के उस इंसिडेंट से दिया जहाँ पे उसने वो जो बर्निंग बुश का जो इंसिडेंस था, तो वो उसका मतलब क्या है?
प्रभु यीशु ने जो सवाल था वो सवाल यही पूछा गया कि भाई कि विवाह के अंदर एक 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 भाई की मृत्यु हुई, दूसरे की हुई, तीसरे की हुई, तो पुनरुत्थान के समय में जब जब स्वर्ग में है तो वो किसकी पत्नी कहलाई जाएगी।
दूसरी की, तीसरी की जाएगी।
तो अब जो है प्रभु यीशु ने इस पे जवाब दिया और बहुत ही ठोस जवाब दिया।
जी।
उसने उसने उस जवाबों के अंदर कई चीज़ें डाली कि this age and that age, आज का समय और वो समय जब आएगा, तो उसने बोला आज के समय में जो है वो उस समय नहीं है।
हाँ। नहीं है,
आज के समय में विवाह जो है वो एक वैलिड चीज़ है, लेकिन विवाह नाम की चीज़ वहाँ स्वर्ग में होती नहीं है, नहीं है।
होती नहीं है। जी।
उसके बाद उसने बोला कि कि तुम लोग परमेश्वर के पुत्र हो या you know परमेश्वर के बच्चे हैं। तो what response Jesus is giving is a simple straight response कि तुम्हारा जो सवाल है उस सवाल की कोई बुनियाद नहीं है, कोई फाउंडेशन नहीं है, और जो तुम बोल रहे हो वैसा उस राज्य में नहीं होगा।
जी। जी। हम्म। होगा।
Now another thing I want to bring to you is कि प्रभु यीशु ने कुछ पैराबल्स या कुछ सवाल जवाब में हमें स्वर्ग का दर्शन देने की कोशिश की है।
की। जी।
जैसे इसी Luke के अध्याय में हमने एक एपिसोड में किया था कि जब लाजरस नाम का गरीब व्यक्ति और एक अमीर व्यक्ति था, दोनों के दोनों जब ऊपर गए, तो उसमें भी प्रभु यीशु बताना चाहते थे कि नर्क के हालात क्या हैं और स्वर्ग की हालात क्या हैं।
लाजरस। जी। और स्वर्ग की हालत क्या है? जी।
सो ये पैराबल जो था वो किसके मुंह से आया? स्वयं प्रभु के पुत्र के मुंह से आया, क्योंकि वो ही एक ऐसे इंसान हैं जो जानते हैं कि वहाँ पे क्या है।
यीशु मसीह के। जी। जानते हैं क्या है।
और अभी भी ये जो उत्तर आ रहा है वो प्रभु यीशु के आप अपनी तरफ से आ रहा है, और जिसके अंदर वो क्लियर बता रहे हैं कि वहाँ पे विवाह का कोई आ, मतलब ही नहीं है।
जी। अपने मुंह से आ रहा है, नहीं है,
और साथ साथ ये भी बता रहे हैं कि आप लोग जो हैं, आप लोग एक संतान के रूप में वहाँ पर आते हैं।
आते हैं।
So that is how it comes out. Yes,
यानी कि उनके पूरे जो जो प्रयास थे यीशु मसीह को फंसाने के, उनको उसने एक तरह से वाइप आउट कर दिया। हम हम वहाँ पे देखते हैं उसका उत्तर सुनने के बाद उनको और कुछ प्रश्न पूछने की करेज ही नहीं थी। लेकिन यहाँ पे जो शास्त्री और फारसीज थे, जो यीशु मसीह के खिलाफ थे, उन्होंने भी उनके उत्तर की बहुत सराहना की और बहुत बोला, बहुत उत्तम, बहुत उत्तम उत्तर दिया। वो क्यों?
अगेन मैंने बताया शुरू में कि सेड्यूसी और फैरेसी की आपस में नहीं बनती थी, दोनों के कॉन्सेप्ट्स में या दोनों की सोच में अलग था।
जी जी। बनती थी।
उत्तर प्रश्न किसने पूछा? सेड्यूसी ने। उत्तर किसने दिया? प्रभु यीशु ने।
हम्म।
अगर फैरेसीज के पास दो ही ऑप्शन थे, या तो इस उत्तर को इस उत्तर को नकारा करते तो वो सेड्यूसी से मिल जाते, और या इस उत्तर को एक्सेप्ट करते तो सेड्यूसीज को बोलते तुम हटो, तुम गलत पूछ रहे हो।
जी। मिल जाते जी। <laughs> जी।
तो इस कारण में उन्होंने जो बोला बहुत उत्तम उत्तर है, ये नहीं कि उनको समझ आया।
जी।
मतलब हम ये नहीं कह सकते थे कि उन शास्त्री लोगों को सब समझ में आ गया, लेकिन उनका ये बोलना कि बहुत उत्तम उत्तर है, वो केवल उस सिचुएशन को डिसॉल्व करना है कि वो बता रहे हैं कि हमारी सेड्यूसिस के साथ नहीं बनती, अब तुम सवाल पूछना बंद करो और जिस रास्ते आए हो वहीं से वापस हो लो।
आ गया, लेकिन जी। बनती जी। जा।
तो ये जो था, इस कारण से स्टेटमेंट फैरिसी या शास्त्रियों ने वहां पे दी,
यानी कि यहाँ पे सही उत्तर का एक्सेप्ट करना नहीं, लेकिन सदूकियों को गलत साबित करना उनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ज्यादा जरूरत था। बिल्कुल बिल्कुल,
तो फिर से एक बार ये एटीट्यूड की बात है।
एब्सोल्युटली एटीट्यूड की बात है।
मेरे भाई और बहनों, प्रश्न पूछना गलत नहीं है, लेकिन उसके पीछे की सोच है वो बहुत महत्वपूर्ण है। तो देखेंगे आगे यीशु मसीह हमें क्या सिखा रहा है।
कुछ शास्त्रियों ने इसके उत्तर में कहा, गुरुवर, अति उत्तम उत्तर दिया आपने। उनमें से किसी को भी अब उनसे किसी भी विषय में प्रश्न करने का साहस न रहा।
मसीह यीशु ने उनसे प्रश्न किया, लोग ये क्यों कहते हैं कि मसीह दाविद की संतान है? क्योंकि स्वयं दाविद भजन संहिता में कहते हैं, याहवेह ने मेरे प्रभु से कहा, मेरे दाएं पक्ष में बैठे रहो, मैं तुम्हारे शत्रुओं को तुम्हारे अधीन करूंगा। जब दाविद उन्हें प्रभु कहकर संबोधित करते हैं, तब वो दाविद के पुत्र कैसे हुए? सारी भीड़ के सुनते हुए मसीह यीशु ने शिष्यों को संबोधित करते हुए कहा, उन शास्त्रियों से सावधान रहना जो ढीले ढाले लंबे लहराते वस्त्र धारण किए हुए घूमते रहते हैं, जिन्हें सार्वजनिक स्थलों पर सम्मान भरे नमस्कार की इच्छा रहती है। उन्हें यहूदी सभागृहों में प्रधान आसन तथा भोज के अवसरों पर सम्मान के स्थान की आशा रहती है। वे विधवाओं के घर हड़प लेते हैं तथा मात्र दिखावे के उद्देश्य से लंबी लंबी प्रार्थनाएं करते हैं। कठोर होगा इनका दंड।
नवनीत जी, यीशु सदूकियों से बात करने के बाद सीधा हमसे दावीद के बारे में बात करता है, तो वो कनेक्शन क्या है और वो हमें क्या सिखाता है?
ये हमने जब जिनियोलॉजी देखी कि किस प्रकार से प्रभु यीशु आए, तो जब हमने वो ब्लाइंड मैन देखे जो जिन्होंने पुकारा son of David, son of David, अगर आप देखें तो जो जो बताना चाहते हैं प्रभु यीशु कि जब आप जिनियोलॉजी में देखते हैं तो मेरा जो जन्म हुआ वो दाऊद के लीनिएज या दाऊद के वंश में हुआ।
जी। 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 वंश में हुआ। जी।
और उसके बाद में वो ये भी बताते हैं कि फिर दाऊद मेरे को क्यों परमेश्वर प्रभु कहता है।
प्रभु कहता है। जी।
तो अब एक्चुअली देखा जाए तो बात तो बहुत बिल्कुल सही है कि भाई मेरा जन्म हुआ दाऊद के वंश में, तो दाऊद कौन है?
जी।
मेरे परदादा के परदादा के परदादा हैं।
के परदादा के। जी।
अब वो अगर इतने उस वंश में हुआ है और उसके बाद में दाऊद मुझे ही परमेश्वर बोल रहा है, तो प्रभु यीशु जो मेन चीज़ हमें बताना चाहते हैं, he speaking about an earthly genealogy, मतलब कि मैं किस वंश से आया और उसके साथ में फिर अपनी डिविनिटी या अपने कि मैं किस प्रकार से परमेश्वर का पुत्र हूँ, इस चीज़ को जाहिर करते हैं।
जी। आया हूं। जी।
क्योंकि अर्दली जो जीनियोलॉजी है, जिस वंश से वो आए हैं, वो तो स्थापित करता है कि धरती पे आप किस वंश से आए हैं, लेकिन जब आपकी डेजिग्नेशन में है परमेश्वर का पुत्र, तो आप इस धरती और इस संसार और इस यूनिवर्स के आप सृष्टि करता हैं और आप उस सिंहासन पे विराजमान हैं जहां आप सब कुछ कंट्रोल करते हैं।
जी। लेकिन पुत्र है। आमेन।
तो क्योंकि आप परमेश्वर के पुत्र हैं, आप किसी भी वंश से आए हैं, लेकिन आप हर वंश के लिए एक परमेश्वर ही माने जाएंगे।
जी।
तो ये चीज़ जो है बहुत ही अच्छे तरीके से वो क्लियर कर रहे हैं, बिकॉज और भी कई जगह बाइबल में यही यही व्याख्या लिखा हुआ है और लोगों को समझ नहीं आ पाता <laughs> कि यू नो किस किस प्रत्यक्ष में लिखा है, लेकिन प्रभु यीशु अपनी डिविनिटी बता रहे हैं कि मैं परमेश्वर का पुत्र हूं।
जी। पुत्र हूं
अर्दली डेजिग्नेशन में तो मेरे मेरे दादा परदादा और बहुत जिस वंश से मैं आया हूं वो है, लेकिन जब मेरे को हेवनली डेजिग्नेशन मिलती है तो सीधा मैं यहां से ऊपर पहुंचता हूं और अपने पिता के दाहिने हाथ की तरफ बैठता हूं।
जी, लेकिन ऊपर जाता हूं। यानी कि यीशु मसीह कह रहे हैं कि सिर्फ शारीरिक तरीके से आप मत सोचो, सोच उसके ऊपर जाना जरूरी है।
बिल्कुल। सी uh, अगेन इसके अंदर क्या है, क्योंकि लोगों का बारी बारी अगर आप बाइबल में देखें तो कई बोल, अरे ये कौन है, ये तो नाज़रत में था, ये ये कौन है जो पढ़ा रहा है मंदिर में, भाई कहाँ से इसने डिग्री ली अपनी, ओ यार ये तो जोसेफ का बेटा है।
<laughs> जी जी
फिर कोई बोलता है अरे ये कौन है, ये तो कारपेंटर है।
जी। हम्म
You know it is all related to what? It is all related to the earthly line, lineage and designation.
earthly things, yes,
लेकिन जब प्रभु यीशु बोलता है me and the Father are one, मैं और पिता एक हैं, जिसने पिता को देखा, जिसने मुझे देखा उसने पिता को देखा।
amen
लेकिन जब वो अपनी डिविनिटी बताना शुरू करते हैं, जब वो बताना शुरू करते हैं कि मैं परमेश्वर का पुत्र हूं, तो वो लोगों को बोलते हैं कि मेरे अर्दली वंश को मत देखो, मेरे हेवनली वंश को देखो कि मैं कौन हूं, क्योंकि जब वो देखोगे, जब वो दर्शन तुम्हें मिलेगा, तब तुम मुझे समझ पाओगे।
amen सकोगे। नवनीत जी, हम देखते हैं कि किस तरह से शास्त्री या सदुकी, फारसी यीशु मसीह को प्रश्न पूछ रहे थे और यीशु मसीह बहुत ही बुद्धि के साथ उनका उत्तर दे रहे थे। लेकिन यहां पे अपने शिष्यों को शास्त्रियों से सावधान करना उसने शुरू किया। वो क्यों?
सी अगर आप अगर आप ध्यान अगेन लूका के पहले अध्याय में देखें तो परमेश्वर प्रभु यीशु क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं be aware of the yeast of the Pharisee.
जी, फारसीस जी।
कि वो, वो ये बोलते हैं कि भाई जो फैरिसिज्म है ये जो है विश्वास में कम और व्यवस्था में ज़्यादा विश्वास रखता है।
रखता है।
ये जो है आपको व्यवस्था के लॉज में ही इतना उलझा देगा कि पिता परमेश्वर और अगर पुत्र सब साथ भी आगे खड़े हो जाएं तो भी लोग जो हैं वो उस उन पे विश्वास नहीं करेंगे।
जी। <laughs> नहीं करेंगे जी।
और वो समय समय पर चेतावनी देते हैं अपने चेलों को कि कि किस प्रकार से उन्हें इस चीज़ की तरफ आगाह रखनी है, थोड़ा सचेत रहना है कि हम हम फैरिसीज को सुने, अगर उनके प्रश्न सही हैं तो उनको हम वाद विवाद करें और उन्हें उत्तर दें।
जी। जी।
लेकिन जब हम ये रिश्ता फैरिसीज के साथ बना रहे हैं, उन्हें उत्तर और प्रश्न उत्तर के अंदर हिस्सा लेके, लेकिन हम अपने हृदय को भी बचा के रखें कि हम ये समझ पाएं पवित्र आत्मा द्वारा कि प्रभु यीशु कौन है और प्रभु यीशु के आने से क्या हुआ, और ताकि हम एक क्लियर लाइन डीमार्केट कर पाएं जो पर, जो पौलुस ने एफिशियंस के दूसरे अध्याय में लिखा that it is not by works, कि हम कर्म द्वारा नहीं, लेकिन it is by grace that we are saved.
जी। जी कर पाए, बट बाय ग्रेस जी Saved
तो ये सिखलाई प्रभु यीशु जो है अपने चेलों को निरंतर देते जा रहे हैं कि आपने तो फैरिसीज के बीच में ही रहना है, लेकिन सचेत रहना है, अलर्ट रहना है कि कहीं आपकी सोच में वो थोड़ा सा भी आ गया तो आपका पूरा जीवन जो है खराब हो जाएगा।
जी। आ गया तो गए काम से हो जाएगा।
हाँ
यहाँ पे और कुछ कुछ बातें जो यीशु मसीह ने कही कि किस तरह से वो लंबे लहराते वस्त्र धारण कर घूमते हैं ताकि उनको सम्मान मिले, और किस तरह से उनको प्रधान आसन, अम, हमेशा चाहिए होता है। यानी कि ये लोग सिर्फ खुद के सम्मान के लिए देखते हैं और परमेश्वर के पुत्र का जिस तरह से सम्मान करना चाहिए वो नहीं करते थे।
बिल्कुल। और यही चीज़ अगर आप देखें तो पहले भी प्रभु यीशु ने फैरिसीज के बारे में बोला है और अलर्ट किया है कि कि ये लोग जो हैं धर्म को अपनाते हैं, लेकिन धर्म को अपनाते हैं अपने फायदे के लिए।
जी लिए
धर्म को इसलिए नहीं अपनाते कि उनका हृदय उस धर्म को अपनाने के लिए तैयार है या कहता है, लेकिन उस धर्म को अपना के उनके द्वारा जो उन्हें प्रिविलेजेस मिलते हैं वो है, चाहे वो लंबे रोब हैं, चाहे वो एक प्राथमिकता है, चाहे वो अच्छी जगह बैठने का स्थान है, चाहे वो लोगों की इज्जत है।
कहता है जी आमेन जी। जी।
सी वो हर चीज़ जो है, लेकिन अगर विश्वास प्रभु यीशु में है, अगर विश्वास है कि वो पिता का इकलौता पुत्र है, अगर विश्वास है कि वो सूली पे मेरे लिए चढ़ा है, अगर विश्वास है वो एक वर्जिन माता से उत्पन्न हुआ है, ये सब चीज़ों के विश्वास द्वारा मुझे मेरी धार्मिकता प्राप्त होती है।
पुत्र है जी हुआ है, होती है
तो यहाँ पे हम एक बहुत बड़ा अंतर देखते हैं एक फैरिसीज के अंदर, जो भारी रूप से रिलीजियस लगते हैं, धार्मिक लगते हैं, वो रिलीजियोसिटी है उनके अंदर, लेकिन वो मन से परमेश्वर से बहुत परे हैं।
जी। लेकिन दो एपिसोड पहले आपने बहुत एक अच्छी बात कही थी ज़करियास के बारे में कि जब परमेश्वर समझ लेता है कि आपका हृदय ठीक है, तैयार है, तो वो खुद आके आपको ढूंढ लेगा, आपको उद्धार देगा। लेकिन जब आपकी सोच, आपका हृदय ठीक नहीं है, तो सब मालूम होते हुए भी परमेश्वर का सत्य जो है वो छुपा रहता है। नवनीत जी, यहाँ पे हम देखते हैं कि विधवा या निस्सहाय लोगों के बारे में जो शास्त्रियों का बर्ताव था वो यीशु ने बहुत ही कंडेम किया।
बिल्कुल।
यहाँ पे ये विधवाओं के घर हड़प जाते हैं तथा मात्र दिखावे के उद्देश्य से लंबी लंबी प्रार्थना करते हैं, कठोर होगा उनका दंड।
तो उनके दंड के बारे में आप कुछ कहेंगे?
सी परमेश्वर जो है अगर आप देखें तो वो फैरिसीज के साथ में बहुत ही यू नो स्ट्रॉन्ग तरीके से पेश आते हैं।
जी।
uh, अगर आप uh, एक Gospel में उन्होंने लिखा कि बाहर से तो सब सफ़ेदी कर रखी है लेकिन अंदर से सफ़ेदी, अंदर से उनके हृदय साफ नहीं है।
नहीं है। जी जी।
और कई जगह वो बोलते हैं यू ब्रूड ऑफ वाइपर्स, तुम तो सांप के समान हो।
जी।
और अब ये विधवाओं को लेकर बोलते हैं क्योंकि, और बीच में उन्होंने ये भी बोला यू नो आप अपने माता पिता को घर से बाहर निकाल देते हो, जब लोग बोलते हैं कि भाई उनको क्यों नहीं बाहर निकाला, तो बोलो हम तो पैसा चर्च को दे रहे हैं, कलीसिया को दे रहे हैं, मिनिस्ट्री के लिए दे रहे हैं।
जी। <laughs> जी जी।
So what Jesus is simply trying to bring out, जो सिंपल उनका कमांडमेंट है, it says love the Lord with all your heart, mind and soul and love your neighbour as yourself.
जी। आमेन।
कि आप अपने पड़ोसी से प्रेम रखें।
आमेन।
पड़ोसी कौन है?
आमेन।
जो व्यक्ति ज़रूरत में है वो पड़ोसी है।
आमेन।
आपको अगर आप किसी को कुछ दे नहीं सकते तो जो उसके पास है उसे छीनो तो मत। लेकिन यहाँ पर क्या है, विधवाओं के साथ में जो फैरिसीज करते थे वो बुरा करते थे, और प्रभु यीशु कहते हैं इसके लिए तुम्हें दंड मिलेगा, क्योंकि तुम्हारा हृदय जो है वो इतना कठोर हो चुका है कि वो वो नम्र होने को तैयार नहीं है, इस कारण से दंड मिलेगा।
जी। मिलेगा
And look at look at the Lord, प्रभु की ओर अगर आप ध्यान दें तो परमेश्वर ने कितनी विधवाओं की मदद की।
की। आमेन।
You see his heart went for people who were in need. Nine की स्त्री Luke सातवें अध्याय में जिसके इकलौते पुत्र का देहांत हुआ, प्रभु यीशु ने उसको खड़ा किया।
जी। जी। किया
उसके बाद में जब ये जब ये दो दमड़ी डाले गए बैग के अंदर, विधवा थी, लेकिन परमेश्वर ने उसकी सराहना की वहां पे।
तो वो भी एक विधवा स्त्री थी की। आमेन।
So you know the important thing is the eyes of the Lord.
आमेन।
परमेश्वर की जो दृष्टि है, परमेश्वर की जो आंखें हैं, वो हरेक के ऊपर हैं।
वो सब देखती है।
वो हरेक के ऊपर केवल ये नहीं देखती कि आपका हाथ क्या कर रहा है, वो देखती है आपका हृदय और आपका दिमाग क्या सोच रहा है।
आमेन। लेकिन आमेन। आमेन। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है नवनीत जी। आपसे विनती करता हूँ कि आप हम सबके लिए प्रार्थना कीजिए ताकि हम भी उसी तरह का निस्वार्थी जीवन जिए जहाँ पे हमारा फोकस सिर्फ परमेश्वर ही होगा।
थैंक यू. आइए अपने सरों को प्रार्थना में झुकाएं। प्रभु हम धन्यवाद देते हैं इस समय के लिए जब हम आपके वचन से पढ़ पाते हैं प्रभु, वो सत्य जान पाते हैं कि हमारा उद्धार आपके विश्वास द्वारा है प्रभु। प्रभु उस सत्य को ग्रहण कर पाते हैं प्रभु कि अपने कर्म द्वारा नहीं, लेकिन जब आप पे एक सिंपल तरीके से विश्वास करते हैं प्रभु, आप हमारे जीवन में आते हैं प्रभु।
आमेन।
हम चाहते हैं कि आप अपने लोगों से निरंतर बातचीत करते रहिए परमेश्वर। हम चाहते हैं प्रभु कि आप, आप उनसे, उन्हें आशीषित कीजिए प्रभु, सुरक्षित रखिए।
आमेन।
प्रार्थनाएं उनकी इच्छाओं को प्रभु केवल आप ही पूरा कर सकते हैं। ये सब चीज़ें हम प्रभु यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन।
आमेन। धन्यवाद नवनीत जी। आप सबको भी धन्यवाद कि आप हमारे साथ जुड़े। अगले हफ्ते फिर से एक बार मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। God bless you.
एक नई bible.is ऐप मुफ्त में आज ही डाउनलोड करें ताकि आप पाएं प्रभु का शुद्ध सुनाई देने वाला वचन अपनी उंगलियों पर। आसानी से सुनने की योजना बनाएं, नोट्स लें और सच्चाई का सामना करें। इसमें आप क्या पाएंगे? प्रभु के वचन को हाई क्वालिटी एवं नाटकीय ऑडियो में सुनें। ऑफलाइन सुनने और पढ़ने के लिए अपना पसंदीदा वर्जन डाउनलोड करें। हमारे पास मुफ्त में 1300 से भी अधिक भाषाएं उपलब्ध हैं। 500 से भी अधिक भाषाओं में Gospel फिल्में देखकर यीशु के जीवन और सेवकाई के बारे में जानें। शास्त्र प्लेलिस्ट खोजें और बनाएं। उन्हें अपने दोस्तों, परिवार और सोशल मीडिया पर भी बांटें ताकि आप प्रभु के वचन का एक साथ अध्ययन कर सकें। तो आज ही bible.is ऐप डाउनलोड करें, प्रभु को आपकी अपनी भाषा में बोलते हुए सुनें। नई bible.is ऐप जो सबको ध्यान में रखकर बनाई गई है।